मित्रों नमस्कार, मेरा नाम है rajendra Singh और आप देख रहे हैं view point with rajendra। कला श्रृंखला के अंतर्गत प्रस्तुत है मंदिर स्थापत्य कला पर आधारित संक्षिप्त नोट्स। मित्रों, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करने के साथ ही अपने विचारों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आइए जानते हैं भारतीय मंदिर स्थापत्य कला के बारे में। भारत को मंदिरों का देश कहा जाता है। समूचे देश में विभिन्न देवी देवताओं के मंदिर स्थापित किए गए हैं। भारतीय स्थापत्य कला का एक महत्वपूर्ण पक्ष मंदिर है। भारत में मंदिर निर्माण की परंपरा का प्रारूप बौद्ध स्तूपों और चैत्यों में देखा जा सकता है। गुप्त काल में इन्हीं से प्रभावित होकर हिंदू मंदिरों का विकास हुआ था। प्रस्तुत है भारत के प्रमुख मंदिरों पर आधारित परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्य टू द पॉइंट के रूप में। भारतीय मंदिरों के वास्तुशिल्प की सामान्यतः तीन शैलियां प्रचलित रही हैं। पहली nagar shaili, दूसरी द्रविड़ शैली और तीसरी besar shaili. nagar shaili, ये मंदिर प्रायः शिखर मंदिर थे। उत्तरी तथा मध्य भारत के मंदिर nagar shaili में निर्मित किए गए। इन मंदिरों के शिखर में खड़ी रेखा की प्रधानता होने के कारण ये रेखीय शिखर मंदिर भी कहलाए। इन मंदिरों का विस्तार हिमालय से लेकर विंध्य पर्वतमाला तक दिखाई पड़ता है। संपूर्ण मंदिर का निर्माण एक विशाल चबूतरे पर किया जाता है। गर्भगृह सबसे ऊंचे शिखर के नीचे बनाया जाता है। प्रारंभ में मंदिरों में सिर्फ एक ही शिखर होता था, लेकिन बाद के मंदिरों में कई शिखर बनने लगे। कोणार्क का सूर्य मंदिर, देवगढ़ का दशावतार मंदिर, खजुराहो का kandariya महादेव मंदिर, विश्वनाथ मंदिर और लक्ष्मण मंदिर तथा गुजरात का, का मोढेरा का सूर्य मंदिर, असम का शिवसागर मंदिर, उड़ीसा का जगन्नाथ मंदिर और उत्तराखंड का जागेश्वर मंदिर, ये सारे मंदिर nagar shaili के बने हुए भारत के प्रमुख मंदिर हैं। द्रविड़ शैली, इस शैली के मंदिरों के शिखर ऊंचे तथा पिरामिड के आकार के होते हैं। दक्षिण भारत के मंदिर प्रायः द्रविड़ शैली में निर्मित किए गए हैं। द्रविड़ शैली के मंदिरों का आधार वर्गाकार होता है तथा शिखर शीर्ष पर आमलक और कलश की जगह स्तूपिका बने होते हैं।
तमिलनाडु में मंदिरों के शिखर को विमान कहा जाता है, जो सीढ़ी नुमा पिरामिड की तरह होता है। द्रविड़ शैली के मंदिरों का प्रांगण विशाल होता है। द्रविड़ शैली के प्रमुख मंदिरों में महाबलीपुरम का तटीय मंदिर और तंजावुर का राजराजेश्वर अथवा बृहदीश्वर का शिव मंदिर, एलोरा का कैलाश मंदिर और पट्टड़कल का विरूपाक्ष मंदिर आदि हैं। besar shaili, ये मंदिर आकार में गोलाकार होते हैं और ये मंदिर मध्य भारत तथा कर्नाटक में दिखाई पड़ते हैं। ये nagar shaili और द्रविड़ शैली का मिश्रित रूप हैं। राष्ट्रकूट, चालुक्य, होयसाल तथा विजयनगर के काल में इस शैली के मंदिरों का निर्माण हुआ, जैसे कर्नाटक के हम्पी के मंदिर और हेलबुडू स्थित होयसालेश्वर मंदिर आदि। पांचवी से चौदहवीं सदी में हिंदू मंदिर वास्तुकला में बहुत परिवर्तन आया। आइए जानते हैं प्रमुख मंदिरों के बारे में।
लिंगराज मंदिर यह nagar shaili में बनाया गया है और इसके निर्माणकर्ता हैं ययाति केसरी और इसका निर्माण वर्ष है 1100 ईस्वी और यह भुवनेश्वर उड़ीसा में स्थित है। पुरी का जगन्नाथ मंदिर ये भी nagar shaili में है और इसके निर्माणकर्ता हैं अनंत वर्मन चोड गंगदेव। 1161 ईस्वी में इसे बनाया गया और यह पुरी उड़ीसा में स्थित है। कोणार्क का सूर्य मंदिर ये भी nagar shaili में है और इसे नरसिंह देव प्रथम ने बनवाया था 1250 ईस्वी में कोणार्क उड़ीसा में। खजुराहो के मंदिर nagar shaili में है और इसे चंदेल शासकों ने 950 से 1050 ईस्वी में यह छतरपुर मध्य प्रदेश में है। kandariya महादेव मंदिर ये भी nagar shaili में है और इसे विद्याधर ने 1030 ईस्वी में खजुराहो मध्य प्रदेश में बनवाया था। मोढेरा का सूर्य मंदिर यह nagar shaili का मंदिर भीम प्रथम द्वारा बनवाया गया 1026 से 27 के बीच में और यह है मेहसाना गुजरात में। दिलवाड़ा के जैन मंदिर nagar shaili में है और यह विमल शाह नामक शासक ने बनवाया था। इसका निर्माण काल है 1100 से 1300 ईस्वी और यह माउंट आबू राजस्थान में है। कैलाश मंदिर यह द्रविड़ शैली में है और इसे कृष्ण प्रथम ने बनवाया था 756 से 773 ईस्वी के बीच। यह एलोरा महाराष्ट्र में स्थित है। दशा अवतार मंदिर यह nagar shaili का मंदिर है और यह गुप्त काल का है। इसका समय है 500 ईस्वी।
यह ललितपुर, उत्तर प्रदेश में स्थित है। एलिफेंटा के गुहा मंदिर, यह besar shaili का मंदिर है और इसे राष्ट्रकूट शासकों ने बनवाया था और इसका समय है 800 ईस्वी और यह मुंबई, महाराष्ट्र में है। मामल्लपुरम के मंदिर, यह द्रविड़ शैली का मंदिर है और इसे नरसिंह वर्मन प्रथम ने बनवाया था 680 ईस्वी में और यह महाबलीपुरम तमिलनाडु में है। कैलाश मंदिर द्रविड़ शैली का मंदिर है और नरसिंह वर्मन द्वितीय ने बनवाया था 705 ईस्वी में और यह कांचीपुरम तमिलनाडु में है। बृहदेश्वर मंदिर द्रविड़ शैली का मंदिर है और इसे राजराज प्रथम ने 1003 से 1010 ईस्वी के बीच तंजौर तमिलनाडु में बनवाया था। गंगे कोंड चोलपुरम का मंदिर द्रविड़ शैली का है और इसे rajendra प्रथम ने 1035 ईस्वी में अरियालुर नामक स्थान पर तमिलनाडु में बनवाया था। मीनाक्षी मंदिर, यह भी द्रविड़ शैली का मंदिर है और इसे पांड्यवंशी शासकों ने बनवाया था 1400 ईस्वी में। यह मदुरई तमिलनाडु में है। गुप्त काल के प्रमुख मंदिरों में शिव मंदिर 500 ईस्वी में इसका निर्माण हुआ और भूमरा नागौद में है ये। विष्णु मंदिर, यह भी 500 ईस्वी में इसका निर्माण हुआ और यह तिगवा जबलपुर में स्थित है। दशावतार मंदिर 500 ईस्वी के समय में बना और यह देवगढ़ ललितपुर जिला उत्तर प्रदेश में है। लक्ष्मण मंदिर जो कि ईंटों से बना हुआ है और ये इसका समय भी 500 ईस्वी है और यह सिरपुर रायपुर छत्तीसगढ़ में स्थित है। विष्णु मंदिर, इसका समय भी 500 ईस्वी है और यह एरण जिला सागर मध्य प्रदेश में स्थित है। ईंटों का मंदिर 500 ईस्वी में बना भीतर गांव जिला कानपुर उत्तर प्रदेश में स्थित है। पार्वती मंदिर ये 600 ईस्वी के आसपास बना है और यह इसे नचना कुठार में बनाया गया जो कि पन्ना जिला मध्य प्रदेश में स्थित है।
अब आइए पिछले वर्षों में आए हुए मंदिर स्थापत्य कला पर आधारित प्रश्नों को हल करते हैं। तल गिरिवर मंदिर किस राजा ने बनवाया था? ए नरसिंह वर्मन ने, बी राज राजा ने, सी उदयादित्य ने, डी महमूद गजनवी ने। तो इसका सही उत्तर है ए नरसिंह वर्मन ने।
तलगिरिवर मंदिर पल्लव वंश के राजा नरसिंहवर्मन द्वितीय ने छह सौ पंचानवे से 722 ईस्वी के मध्य बनवाया था। अगला प्रश्न है, मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? ए हम्पी में, बी मदुरई में, सी तंजौर में, डी बेल्लोर में। तो इसका सही उत्तर है बी मदुरई में। मीनाक्षी मंदिर मदुरई में स्थित है और मदुरई पांडुओं की राजधानी थी। विख्यात कोणार्क का मंदिर किस प्रांत में है? ए तमिलनाडु में, बी कर्नाटक में, सी केरल में, डी उड़ीसा में। तो इसका सही उत्तर है डी उड़ीसा। कोणार्क का सूर्य मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया है? ए राजा नरसिंह देव के द्वारा, बी राजा इंद्रजीत सिंह देव, सी राजा चंद्रदेव, डी राजा विक्रम सिंह देव। तो इसका सही उत्तर है ए राजा नरसिंह देव। उड़ीसा के पुरी में स्थित कोणार्क का विशाल सूर्य देव का मंदिर नरसिंह सिंह देव वर्मन प्रथम चोल गंग ने बनवाया था। यह मंदिर तेरहवीं शताब्दी का है, जो अपनी विशिष्ट शैली के लिए प्रसिद्ध है। कोणार्क के सूर्य मंदिर को काला पैगोडा भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, ब्लैक पैगोडा कहा जाता है ए एलिफेंटा को, बी अजंता को, सी खजुराहो को, डी कोणार्क मंदिर को। तो इसका सही उत्तर है डी कोणार्क मंदिर। अगला प्रश्न है, दिलवाड़ा मंदिर किससे बना है? ए ग्रीन ग्रेनाइट से, बी मकराना मार्बल से, सी रेड सैंडस्टोन से, डी ब्लैक बेसाल्ट। तो इसका सही उत्तर है बी मकराना मार्बल से। दिलवाड़ा का जैन मंदिर माउंट आबू में स्थित है। चालुक्य शासक भीमदेव प्रथम के सामंत विमल शाह ने इसे बनवाया था और यहाँ के मंदिर मरमर यानी कि मकराना मार्बल के उत्कृष्ट नक्काशी से बनाया गया है। प्रसिद्ध खजुराहो मंदिर किस सौ वर्षों की अवधि में बनकर तैयार हुआ? ए 950 से 1050 ईसा पूर्व में, या फिर बी 950 से 1050 ईस्वी में, सी 850 से 950 ईसा पूर्व में, या फिर डी 850 से 950 ईस्वी में। तो इसका सही उत्तर है बी 950 से 1050 ईस्वी में। खजुराहो के चतुर्भुज मंदिर किन शासकों द्वारा बनवाए गए थे? A Chalukya, B Chola, C Chandel, D Maurya. तो इसका सही उत्तर है सी चंदेल शासकों द्वारा।
अगला प्रश्न है, kandariya महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है? ए सितवन वासल में, बी खजुराहो में, सी बाघ में, डी जोगीमारा में। तो इसका सही उत्तर है बी खजुराहो में। अगला प्रश्न है, लिंगराज मंदिर कहाँ पर है? ए दिलवाड़ा में, बी ओसियान में, सी भुवनेश्वर में, डी कांचीपुरम में। तो इसका सही उत्तर है सी भुवनेश्वर में। लिंगराज मंदिर ओडिशा के भुवनेश्वर में स्थित है और इसका निर्माण सोमवंश के राजाओं ने करवाया था। शोर मंदिर कहाँ पर स्थित है? ए महाबालेश्वर में, बी एलोरा में, सी मदुरई में, डी महाबलीपुरम में। तो इसका सही उत्तर है डी महाबलीपुरम में। लिंगराज मंदिर का निर्माण किन राजाओं ने करवाया था? ए मौर्य ने, बी शुंग ने, सी गुप्त ने, डी केसरी ने। तो इसका सही उत्तर है डी केसरी। ब्रह्मा के चार मुख किसके प्रतीक हैं? ए चार पुष्पों के, बी चार देवताओं के, सी चार वेदों के, डी चार मनुष्यों के। तो इसका सही उत्तर है सी चार वेदों के। ब्रह्मा के चार मुख चार वेदों के प्रतीक हैं। वेदों को अपौरुषेय और नित्य कहा जाता है। वेदों की चार संख्या है ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। अगला प्रश्न है कि भारतीय चित्र एवं मूर्तियों में देव आकृतियों के सिर के पीछे बना चक्र किसका प्रतीक है? ए अग्निचक्र, बी चंद्रमा चक्र, सी सुदर्शन चक्र, डी सूर्य सम्मान चक्र। तो इसका सही उत्तर है डी सूर्य सम्मान चक्र। देवताओं के श्रृंगार, अलंकरण या महिमा मंडन के लिए जो चीजें उपयोग में लाई जाती हैं उनमें छत्र प्रमुख है। प्राचीन समय में राजा के पीछे छत्र लगाने का विधान था, जो एक तरह की छाया, सम्मान या सत्ता का सूचक था। देवताओं के ऊपर प्रायः आभा मंडल के रूप में चक्र का अंकन हुआ है, जिसे सूर्य सम्मान चक्र भी कहा जाता है। प्रसिद्ध देवगढ़ का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस नगर के समीप स्थित है? A Agra, B Lalitpur, C Kanpur, D Garhmukteshwar. तो इसका सही उत्तर है बी ललितपुर। प्रसिद्ध देवगढ़ मंदिर ललितपुर जिले में बेतवा नदी के तट पर स्थित है। देवगढ़ स्थित दशावतार मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। इस मंदिर का निर्माण गुप्त काल में हुआ था और लगभग इसका समय पांचवी शताब्दी माना जाता है। तो फिर आज बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई टेस्ट सीरीज को सॉल्व करेंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।